Welcome to the revision of joint product by product. तो सबसे पहले जॉइंट प्रोडक्ट किसको बोलते हैं, बाय प्रोडक्ट किसको बोलते हैं? स्क्रैप वैल्यू तो बाय प्रोडक्ट, जिसकी मार्केट वैल्यू सबसे ज्यादा वो मेन प्रोडक्ट होता है, और मेन प्रोडक्ट दो तीन रहे तो जॉइंट प्रोडक्ट बन जाते हैं। तो जॉइंट प्रोडक्ट से वैल्यू थोड़ी कंसिडरेबली कम है तो बाय प्रोडक्ट, और उससे भी निग्लिजिबल और बहुत कम है तो स्क्रैप। तो स्क्रैप इस सस्ते में जाता है, बहुत सस्ते सस्ते में जाता है, तो फिर वो हो गया स्क्रैप। तो उससे थोड़ा बहुत ज्यादा बाय, उससे भी ज्यादा जॉइंट या मेन प्रोडक्ट। तो इस चैप्टर का अपना मेन पर्पस ये होता है कि जॉइंट कॉस्ट को बांटना कैसे। अभी जॉइंट कॉस्ट क्या है, तो जिस पॉइंट से, जैसे कि एग्जांपल लेंगे शुगर केन, शुगर केन को अगर मशीन में डाले, नीचे जूस निकलता है, ऊपर मोलासेस, तो ये जिस पॉइंट से वो अलग होते हैं इसको बोलते हैं स्प्लिट ऑफ पॉइंट या फिर पॉइंट ऑफ सेपरेशन। इसके पहले के जो भी खर्चे होते हैं उसको जॉइंट कॉस्ट ऐसा बोलते हैं। इसमें मटेरियल ये तीनों भी आते हैं। इससे जो होते हैं वो प्रोडक्ट फाइनल नहीं होते, इसको अपन और प्रोसेस करके बनाते हैं तो इसको खर्चा लगता है, उसको बोलते हैं फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट, FPC। इससे फाइनल प्रोडक्ट बनता है ए डैश बी डैश। तो ये जनरल टर्मिनोलॉजी जो इस चैप्टर में यूज होते हैं, FPC, point of separation, split off point, after further process, further processing cost, joint cost, सब टर्मिनोलॉजी समझ गए। नाउ अपना मेन काम क्या है कि ये जो जॉइंट कॉस्ट है, इस जॉइंट कॉस्ट को ए बी को इन, इन दोनों प्रोडक्ट में बांटना है। तो बांटना कैसे, तो एक क्वेश्चन अपन यहाँ पे करेंगे। एक सिंपल मैं डेटा देता हूं कि तुमको रफ में सोचने का है। सपोज जॉइंट कॉस्ट है 10 लाख और ये दो प्रोडक्ट में डिवाइड हो रहा है, ए बी। ए की क्वांटिटी है 700, बी की क्वांटिटी है 300। इसको बेच रहे हैं 10 रुपए में, इसको बेच रहे हैं 6 रुपए में। फिर इसको प्रोसेस करके भी आगे अपन बेच रहे हैं। इसका प्रोसेसिंग कॉस्ट है, इसका प्रोसेसिंग कॉस्ट है 2 लाख, इसका 1 लाख। फिर ये बनता ए डैश बी डैश। तो ए डैश 700 क्वांटिटी फर्दर प्रोसेस करने के बाद इसको बेचेंगे एट द रेट ऑफ 15, और बी डैश इसकी क्वांटिटी है 300, आफ्टर फर्दर प्रोसेसिंग इसको बेचेंगे 10 रुपए में। तो ये है बेसिक डेटा। तो अपना मेन काम क्या है, इस 10 लाख को बांटना है। कौन से कौन से पहले मेथड का नाम बोलेंगे और फिर तुम अमाउंट बताएंगे किस बेसिस पे। बोलो 10 लाख को पहले कौन सा मेथड पे बांट सकते हैं? आउटपुट। तो सबसे पहले अपन सोचेंगे सर इसको अपन आउटपुट पे बेच सकते हैं, ठीक है। आउटपुट, आउटपुट पे किस रेशो में बेचना है ये याद रखो, 700 300, ये 700 300। यहाँ पे अपन क्या कर देते, थोड़ा सा चेंज कर देंगे, मतलब तुमको और इजी हो जाएगा। यहाँ पे क्वांटिटी बचती है 650 और यहाँ पे क्वांटिटी बचती है 250। तो किस रेशो में क्वांटिटी, मतलब 650 250 या फिर 700 300, किस कौन से इस पे जाता है? जहां पे स्प्लिट हुआ है ना उस क्वांटिटी पे बेचना पड़ता है। तो ये रेशो जाएगा सेवन इज टू थ्री। तो 10 लाख को सेवन इज टू थ्री में 7 लाख 3 लाख। ओके, ये है आउटपुट का रेशो, ये समझा। नेक्स्ट कौन सा रेशो यूज कर सकते हैं? हो गया ना फिजिकल, और कितना एनआरवी। एक तो तुम एनआरवी पे बेच सकते, ठीक है। अभी एनआरवी पे बेचना है तो एनआरवी पे कैसे बेच सकते हैं? सेल्स माइनस कौन सा सेल्स, स्प्लिट ऑफ फाइनल, तो final sales minus processing cost. तो एनआरवी कैसे निकालते हैं? Final sales minus further processing cost, इससे मिलता है एनआरवी। अब यहाँ पे कितना था, 15 इंटू छह सौ पचास, नाइन सेवन। चलो अपना कौन सा क्वेश्चन फिक्स है? अरे रुकना, अपन सब सेटिंग लगाते हैं, अपना क्वेश्चन है एट द रेट ऑफ 20, एट द रेट ऑफ 15, फिर इसको एट द रेट ऑफ 35, एट द रेट ऑफ 25। अब आता बराबर, देखो 22,000, जीरो जीरो लगाना पड़ता। अब आता ना, फिर भी कम पड़ रहे क्या? 2 लाख आप बराबर है ना? नहीं बस हो गया। 22,75,000, हाँ 22,75,000, इसमें से एफपीसी 2 लाख, तो ये माइनस करो 20.75 लैक्स इज टू, इसका कितना आता?
अरे नहीं है, सिक्स लाख ट्वेंटी फाइव फिर वन, तो फाइव लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो twenty point seven five to five point seven five ratio में बांटने को इसको क्या बोलते हैं? एनआरवी। तो फाइनल सेलिंग प्राइस उसमें से FPC minus, final selling price minus उसमें से एफपीसी माइनस, तो उससे आता एनआरवी। एनआरवी को उस रेशियो में बांट सकते हैं। और कौन सा रेशियो है possible? Average, easy easy use करो ना। Final sales, final sales ratio पे बांटो, twenty two point seven five, six point split off point चौदह lakh is to forty four lakh fifty, तो चौदह इस टू फोर पॉइंट फाइव इस रेशियो में बांट सकते हैं। तो ज्वाइंट कॉस्ट को तुम अलग अलग इतने रेशियोज में बांट सकते हैं। और एक मेथड है, आ, उसको बोलते हैं fix cost and marginal cost method. तो fix cost marginal cost method के अंदर जो marginal cost is nothing but variable cost को दिया वाला नया नाम। तो वेरिएबल कॉस्ट को किस रेशियो में बांटते हैं अपन? आउटपुट बेसिस पे बांटते हैं। वेरी गुड। आउटपुट बेसिस पे बांटने के बाद सेल्स में से आउटपुट बेसिस पे बांटने के तुमको आता है कंट्रीब्यूशन। फिर वो कंट्रीब्यूशन के बेसिस पे फिक्स कॉस्ट को बांटा जाता है। तो तुमको क्या करना है, पहले वेरिएबल कॉस्ट आउटपुट बेसिस पे बांटना है, सेल्स में से जॉइंट कॉस्ट माइनस तुमको आता है कंट्रीब्यूशन, और इस कंट्रीब्यूशन को बेसिस पे तुमको फिक्स कॉस्ट बांटनी है। वो एक मेथड है। और एक मेथड है जिसके अंदर एस्टिमेटेड प्रॉफिट दिया रहता है, तो उसमें तुमको क्या करना है, सेल्स में से एस्टिमेटेड प्रॉफिट माइनस, तो क्या मिलता है, estimated total cost. Estimate total sales में से एस्टिमेटेड प्रॉफिट माइनस करूंगा तो estimated total cost, estimated total cost में से फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट माइनस, तो क्या मिलता है, एस्टिमेटेड जॉइंट कॉस्ट। बहुत सारे बच्चों को लगता है जॉइंट कॉस्ट मिल गया, पर ये जॉइंट कॉस्ट नहीं है। इस रेशियो में रियल जॉइंट कॉस्ट को बांटते हैं। वो जॉइंट कॉस्ट क्यों नहीं है, क्योंकि अपन ने एस्टिमेटेड प्रॉफिट माइनस किया है। तो एस्टिमेटेड प्रॉफिट माइनस करेंगे तो एस्टिमेटेड ही जॉइंट कॉस्ट आएगा, एक्चुअल जॉइंट कॉस्ट नहीं आएगा। तो एक्चुअल जॉइंट कॉस्ट एस्टिमेटेड के बेसिस पे बांट देना चाहिए। ठीक है, तो ये मेथड के तुमको एग्जाम में आएगा तो एक तो जॉइंट कॉस्ट बांटने को इसमें से कोई भी एक मेथड लो, उस मेथड पे तुम जॉइंट कॉस्ट को बांट सकते हो। दूसरा क्या तरीका है, इसमें क्वेश्चन में आता है कि तुमको स्प्लिट ऑफ पॉइंट पे बेचना या फर्दर प्रोसेस करके बेचना। अभी जैसा यही क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन है, तुम बोलो कि ए को ए के लेवल पे बेचना या ए डैश पे बेचना, ए को ए के लेवल पे बेचना या ए डैश के लेवल पे बेचना।
ए डैश देखो कैसे निकाले, फर्दर प्रोसेस करना कि नहीं, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। तो इसको करने के तुम्हारे दो तीन तरीके हैं। पहला तरीका, तुमने क्या करना, sales value at split off point उधर निकाल के प्रॉफिट निकालो, फाइनल सेल्स का प्रॉफिट निकालो, फिर सोचो किसमें ज्यादा प्रॉफिट है वो करो। या फिर मैंने एक शॉर्टकट सिखाया तुमको, इधर का सेल्स वैल्यू कितना है 14 लाख, इधर का सेल्स वैल्यू मतलब 14 लाख की चीज 22 लाख पचहत्तर हजार में कन्वर्ट हो रही है, तो कितने से भाव बढ़ रहा है, आठ लाख पचहत्तर हजार से भाव बढ़ रहा है, उसके लिए खर्चा कितना, तो 2 लाख अगर खर्चा करके 8 लाख से भाव बढ़ रहा है तो करना कि नहीं, कोई भी कॉमन सेंस बोलेगा फिर यहाँ पे बेचो। तो तुमको इतना देखने का कि दोनों का सेल्स प्राइस का कितना डिफरेंस है, ये एडिशनल सेल्स है और उसके लिए कॉस्ट कितना है, तो एडिशनल प्रॉफिट आएगा। तो बेसिकली तुमको दोनों का सेल प्राइस को कंपेयर करके निकालना। एग्जाम में क्वेश्चन कौन से पूछेंगे कि calculate the profit at split off point, calculate the profit of final stage and make a decision. तो यहाँ पे ज्वाइंट कॉस्ट कौन सी मेथड यूज करनी चाहिए, इसके लिए कौन सी मेथड यूज करना और इसके लिए कौन सी मेथड यूज करना। अगर मैं ज्वाइंट ऐसा डिसाइड किया कि स्प्लिट ऑफ पॉइंट पे सेल करना है, हाँ, तो ज्वाइंट कॉस्ट की मेथड चेंज नहीं होती। अगर तुम चाहिए तो स्प्लिट ऑफ पे बेचना है तो बेचो, फाइनल पे बेचना है तो बेचो, ज्वाइंट कॉस्ट की कौन सी मेथड यूज हो रही है उसको फर्क नहीं पड़ता है। मैंने बोला था कि ज्वाइंट कॉस्ट कॉस्टिंग डिपार्टमेंट निकालता है, कॉस्टिंग डिपार्टमेंट में क्या चल रहा है किसी को भी नहीं पता। और फाइनल स्टेज पे बेचना है तो वो मार्केटिंग वाला है, मार्केटिंग वाला तो कहां पे भी बेचेगा, तो मार्केटिंग वाला चाहिए तो स्प्लिट ऑफ पे बेचेगा, चाहिए तो फाइनल स्टेज पे बेचेगा, क्योंकि उसको नहीं पता है कि ज्वाइंट कॉस्ट एक्चुअल में कौन से रेट पे डिवाइड हुआ है। तो ज्वाइंट कॉस्ट की मेथड एंड किधर बेचना, इन दोनों का कोई संबंध नहीं है। तुम चाहिए तो इधर भी बेचो उधर भी बेचो। तो बच्चे इसमें सबसे ज्यादा कंफ्यूज होते हैं कि सर हमने फाइनल सेल्स वैल्यू बेसिस पे ज्वाइंट कॉस्ट बांटा, स्प्लिट अप पे कैसे बेच सकते हैं? बेचो यार, कोई प्रॉब्लम नहीं, बेचना कहाँ है वो अलग डिसीजन है, और ज्वाइंट कॉस्ट किस पे बांटना वो अलग डिसीजन है। तुम दोनों में से किसी के हिसाब से भी बांट सकते हो, ठीक है। और ऐसे ही क्वेश्चंस है, तुमको इस बेसिस पे देखना पड़ेगा। हो सके तो एग्जाम में ऐसे डायग्राम निकालो जैसा मैंने अभी निकाला है, तो उसमें ज्वाइंट कॉस्ट लिखो, आ, उसके अंदर फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट लिखो, प्राइसेस लिखो, फिर ये हो जाता है। बाय प्रोडक्ट भूल गए अपन। बाय प्रोडक्ट एक्चुअल में तुमको सिलेबस में थ्योरी है, क्वेश्चंस नहीं है, बट मैं चाहता हूं कि तुमने वो क्वेश्चंस कंप्लीट करना, क्योंकि एग्जाम में एक बार सरप्राइज करके पूछ लिए। So we don't like surprises, खास करके आईसीएआई के। तो फिर क्या करना, दो मेथड्स है। पहला मेथड, बाय प्रोडक्ट का सेल वैल्यू जितना भी आया ज्वाइंट कॉस्ट में से माइनस करो स्ट्रेट अवे, दिमाग मत लगाओ। बाय प्रोडक्ट का सेल वैल्यू ज्वाइंट कॉस्ट में से माइनस, फिर बची कुची जो ज्वाइंट कॉस्ट है वो ज्वाइंट बाकी प्रोडक्ट की या मेन प्रोडक्ट की ज्वाइंट कॉस्ट मानी जाएगी।
या फिर उसका दूसरा तरीका मेथड टू, बाय प्रोडक्ट का सेल्स में से क्या माइनस करो, उसका एस्टिमेटेड प्रॉफिट माइनस करो। तो एस्टिमेटेड प्रॉफिट माइनस करने के बाद जो कॉस्ट आती है जनरली वही जॉइंट कॉस्ट होती है। या फिर कोई कोई क्वेश्चंस में बाय प्रोडक्ट का selling expenses, further processing cost ऐसा दिया होता है, तो बाय प्रोडक्ट का सेल्स लो, उसमें से एस्टिमेटेड प्रॉफिट माइनस, उसमें से जॉइंट कॉस्ट माइनस, उसमें से सेलिंग एक्सपेंसेस माइनस, जो मिलता है वो जॉइंट कॉस्ट। किसका जॉइंट कॉस्ट? बाय प्रोडक्ट का। तो टोटल जॉइंट कॉस्ट में से बाय प्रोडक्ट का जॉइंट कॉस्ट माइनस करो, मेन प्रोडक्ट का जॉइंट कॉस्ट आ जाएगा। ओके, समझा? चलेगा, अभी के लिए इतना ही, we will stop it here.